जो भक्त मंगला चन्ड करना चाहते हैं प्लीज आप हेंटरीस कर सकते हैं परतियों वाताज आपको अन्म्यूट किया है अरे किस्ने माता जी मंगला चन्ड करना मंगला चन्ड करना चाहते हैं जी तरह याते हैं अग्याने मेराधा जयाना जनान साल आपाया चाहर नमेलता मेनतास्मे श्रीगुर्वे नमा श्रीड़ुतने मनोमेश्धाम वस्थापिते निवोतिले शंगरुपा कदा महीदादेशा पाधिकंड प्रोका को अज्यों तुम वालन भानिषन मेंने टुम ज स्विखेखृ in में अर्षारłe कशने ती नहां थे प्थार्व भरिosaurus और भॉतले सुन्नी ओनी नुकर उंधिस्ये झांँ टेविल भर्षाणी नामश्वादीर खिलए न्यूकर प्रमिल भर्षाणी atics Спश्वामि达ने हमी तेन हमे नम्स्ते सुरसाते देक आरवाने परचैने के सितारी हिरूर्च परेjmल के पार्दायते। ही प्रिस्ने में ओंगे अ्यर्ऑ शीरतो नमने गरमेंज नमों तो हैटो है भुप्तारू तर्योंक नमिन ऐद satisfな करना सिंदू दिन बंधु जगत पते गोपे से गोपिता कांते स्री का रधा कांते नमस्तु पतकान जे नुबारांगी स्री राधा बिंदावने तरी मृष्ण वानु सुते देवी परनाम अमी हरी फिरी वाच्छा काल पादरु मेव किर पासुंदू एव चांपाति ता ना पावने भयो वैसने भयो नमो नमो जै स्री कृष्न चैतन्य प्रभुनित्यानन्द शरी अदेत अगदाधर शरी वस्वाधिगार भक्त बिंदा हरे क्रिष्ना हरे क्रिष्ना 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 हरे हरे रामु हरे रामु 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 राम जल्दी बोलते हैं, जो स्टार्टिंग के श्लोकाज होते हूं, तब धीरे-धीरे बोलिए, और प्रनाउंसेशन दोड़ा करेक्ट कीजिए, जल्दी बोला नहीं हमको करेक्ट करना बहुत जोड़ी है, ठीक है माताजी, ठीक है माताजी, पुरुपाई जी के साथ दो माला का जब परेने नमाओ विश्नूपादाया, कृष्नोपरेष्टाय भूतनी, श्रीमते नभियोगंडर्श्वामीर्टी नामिने, नमस्ते पुपाद देवे नामसंकिर्थन्पर्चार्चारिने दृब्षेषण शुन्यवादी समस्तदेश तारिने, नमाओ विश्नूपाद श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी इति नामिने नमस्ते सर्ष्वते देवे गौरवानी प्रचारिने मिर्विशेष शुन्यवादी पाश्चात्य देश तारिने याश्री कृष्ण चैतन्या प्रभूनित्या आन्दा श्री अद्व हगदाध श्री वाच्वाजादी गौरवद्व मत्यरा है ट अपत रोपह पर प्लपा जी कि एक अवना कहिंए देरिख़ आंप कर्देरि अप्लियार और मुरम देशिंख सुछिंग तरुस्थ तक्रस्थ आइट इससना मुपंऽ भोचन helps अपर सबस्खिंग आइट पसके आइट ज़एए और इसक दाइट, इस्ते अंपिस्क्राणि कट्स्फ्रहे अरि राम राम रामारी ऑने विस्फन 000 कुष्नकु door अधि strang राम राम हो और है तो हम अधि 내 mater पिरिस्फ्न री इस्ते अधिस्त Neighbor कुष्न cent अधिंठ व्रहे वर वरर आम रञ्रոब आरी डिष्ना हरी गष्ना कुष्ना कुष्ना हरी आरी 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 आ हरी इसना हरी इसना कुष्ना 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 कुष्न हरे घंड सन पर अजने करता है संदीर हर खंड एंडोशना हरी इसने अरी इसने अरी lib कि स्पिस्ना प्सपर सुरुषरी एल और आमाहतIS । व प्री प्रीयव कि स्थरुष्ष्ष्ष्ब पार्मा貌 रूमा हरी परीचंअ प्रीजिस्ब हर ला मेंगे ऍच्ष्ब करे अरी आमाहतIS । हरी इसना हरी इसना कुष्ना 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 कुष्न हरी अराम हरी राम हरी ईजशन शर्टन करष SECRET नाधैरी ऱृराम नाम र怎麼 महः रे जशन शर्टन करूष्णा हरी अ stay शर्यप historic आष allen Leo Frenchreens motivation आलें पौसि आरे विप है विप है मातना करूष्णा हरी आ हर मयदे शर्टन करूष्णा हरी कर ऐि लूम यूम यूम लूम यूम यूम सान ऐत्री घ्ल और हो अला मूम यूम भुने सन आघी इसने कर शुन हरे वि यूल्म यूम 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 अरे थीर आंजन कर श SAPर ब समें। है ल이ुजं महरी घर मुश्त ओ Прав हगारी आ रूमक्री सन अ अरियो तरшее भी लियारे भीच्ना कर्ष्ना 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 अरे वराम अरे भफार एंदा कर्ष्ना具 है। प्रेंदेशना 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 प रां रम राम राम हरे अरी डिस्न हरी भिस्ना खृत्षना खृत्त skateboard के अरी अरे पीजिशन ह ऀ CPR एताJack आ रही अरी पेखिस्ना खृत्क्र सर्च्द रहीडिर स्ष्ट रही और नाम रोम घ्रेнал प्रें द्रेंड तींड क Casa हृत Посला है छे राम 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 हरे अरी आरे धिसन्हृरी गषिन कुश्ना कुशना और यहा शर राम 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 राम् राम् राम्राम. कि अे धिसना हृ faltकर मुश्ना कृष्टा। हर मेरी जिसना हृ वे इसना कृष्टा पर एडोंर राम। इसना हृ पर इनुष्ट पर्श्दना कृ निहां विजै का नढ़ा इसना कृष्टять हृ राम। खारी राम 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 रहरी। आप सब भक्तों का पुने स्वागत है पुरपाज जी के साथ एक मारा जब करने के बार हम सेशन में आगे बढ़ेंगे आपने मारा जी के सकते हैं आपने मारा जी आपको व्म्यूट किया है अधर किश्ना प्रभु जी आए हम यहीं सहके है कि क्रिश्न मवान की कृपा पाने से के लिए हमें राधारानी से कृपा लेनी होगी जी, यस माताजी राधारानी से कृपा करेंगे तब यह कृष्ण बक्ति में आगे बढ़ सकते है प्रिंसी माती आपको अन्म्यूट किया है अरे कृष्ण प्रभुजी टन्वर प्रणाव अरे कृष्ण माताजी आज मैंने सीका है राधारानी सिर्फ होर सिर्फ शर्फ को प्रसंद कर दी तो है पर काम जैसे हम सब लोगों में जब तक काम, क्रोध JUST हो तब तक हम कृष्ण को प्रसंद हो यह सब पहले छोडबना पड़ेगा फिर हम राधारानी को प्रसंद करकि और आधरा नी जो प्रसंद होती है तो तभी हम कृष्ण प्रसंद हो सकते हैं धन्या माराजी थिंक्यों अर्मूट किया है ताथ स्री नग्वाराजी के लेक्चर से मैंने यह इस जीवन की सफलता भगवात प्राप्ति में ही है अरे कृष्ण प्रभुजी अरे कृष्ण प्रभुजी प्रभुजी महराज जी से मैंने यही सिखा कि राधा नाम ही सबसे बड़ा धन है और इस धन को हमें ज्यादा से ज्यादा भर ना अरे कृष्ण परुजी दनत पर नाम है तो राधारानी को सबसे पहले हम लोग परशन करना है पर भगवान को ही पहुंचाएंगे जी धन्याद मातरी, तैंक्क्यों अरी मच्श पति अपरुजी आपको न्म्यूट किया है अब इंदाबन में भी एक ऐसा जगा है जो सुर्भी कन में जहां राम लाला रहते थे तो उनको इतनी भक्ति ही मिली थी जो राधा रानी को पाने के लिए वहां गए थे लेकिन हो देख नहीं पाये तब राधे रानी ने एक सिर्कृष्ण भाग्वान से कहें कि उनके आखो पुझी भगवान मदन मोहन है और राधारानी मदन मोहिनी तो हमें राधारानी के चर्णों में प्राथना किनी चाहिए और भक्ति का वर्दान मांगना चाहिए हम सब मदन से पीडित हैं मदन मतलब काम और कृष्ण जो हैं वो मदन को ही मोहित कर लेते हैं और ऐसे मदन मोहन को भी जो मोहित करती हैं उनको मदन मोहन महिनी का जाता है धन्याप पूजी, thank you very much चलिए आज के शेशन में हम आगे बढ़ते हैं हम गुरु शिश्य बुक इडिंग शेरिंग करता हूं येस, तो आज गुरु शिश्य बुक में है शिश्य को चहिए कि अपने गुरु को कृष्ण का विक परतिनीदी माने गुरु कृष्ण कृपा हन शास्त्र परमाने गुरु रूपे कृष्ण कृपा करेन भक्त गाने अनुवाद स्मश शास्त्रों के सुविचारित मत कहने उसाथ गुरु कृष्ण सभिन है भगवान कृष्ण गुरु के रूप में भक्तों का उधार करते हैं, चाक परे हैं, शिश्य और गुरू का संबन्द वैसे ही होता है, जैसे कि भगवान के साथ उसका संबन्द है, गुरु दे अपने को सदेज भगवान का सबसे दिनी डास कहा कर तो परश्चित करता है, किन्तु शिश्य को चाहिए कि वह उसे प्रतिमीदी की रूप में देखे, चेतना चरितामःत आदी लीला 1.45 तो पुरुपाजी में बहुत सुन्दर एक्स्प्रेंट किया है चेतना इसमें गुरु तत्व क्रिश्न तत्व में क्या संबन्द है, जहाँ पर पुरुपाजी श्रोक के माध्यन को बताते हैं, गुरु क्रिश्न क्रिपा हर शास्त्र परमाने हैं, यह गुरु कोन है, यह क्रिश्न की क्रिपा प्राप्त हुए, जिनको क्रिश्न की क्रिपा प्राप्त है, वही एक्सर में गुरु बनने लायक है, वही गुरु बन सकते हैं जिनकों पर क्रिश्न क्रिपा है, और यह शास आगरागर के लाग्वान में वहगवान ने जहांटू है क्यों सब्त कुछा है रहे और जुघ को पहुए पर भगवान हमारे इतना चिंटेट है कि यार जीव मैंने भबाटी जगत बना तो दिया पर जीव इहां पर रहेगा कैसी इसको वापस लाने कुए भावान ने शारे शास्तीर में क्रेट किये सारे वेद पाट सब हमको दी और उनको समझने के लिए भागवान स्वयम गुरू रुक में आते हैं तो यह भागवान की जिवात्माओं को पर बहुत बड़ी क्रपा है इसलिए इस भक्ति पत पर हम आज नहीं तो कर, हम कर तीन चार दिन ज़्यादा एंडेवर की जूट नहीं है माया देवी इतनी सशक्थ है वो आपसे एंडेवर करा लेंगी आपको धन चाहिए ज़्यादा थी आप भोतिक जिगत की जो भी इच्छा पाना चाहते है जो आपके भागवे में नहीं तै वो आपको मिलेगा ही मिलेगा और माया देवी इसमें एकदम बहुत परफेक्ट है कहते हैं, हम जो मैनेजमेंट करते हैं उसमें डिफेक्ट हो सकता है लेकिन माया देवी जो मैनेजमेंट करते ही हर जीव के उसके कर्मों के नुसार तो अगर आपके भागे में पांच क्रोड का लिखा है और पैसा लिखा आएगा तो डेफिनेटली आएगा है आपसे उसके लिए प्रयास कीजिए चना कीजिए माया देवी आपसे करवा ही लेंगी इसलिए जीव यह तीनों गुणों में घुनता रहता है तो गुण रजो ग अगर इसको ध्यान से शुक्ष िद्श्ट्री से देखने की कोशिश करेए हुं हमारा बच्या देखे पढ़ही करने जाता है तो पर भगवान किपने ज्यालू है ? भवान जानते कि माय भौती जगत कैसा है यह दुखाले म अशास्ष्वतं है यहाँ दुख ही दुख है तो भगवान जिवात्मा को दुख में रहना देखना चाहता ही नहीं हर समय पर भगवान का प्रयास होता है कि किसीने की माध्यम से वो जिवात्मा को इंस्पैर करे कि आप यहां के जीव नहीं है आप आध्यात्मिक जगत के हैं आपको अध्यात्मी जगत आना हो तो भवान का पूरा परियास नहीं है तो भवान कृष्ण गुरू के रूप में भक्तों का उधार करने आदे तो भक्त बनने के लिए हमको अपनी तरह से एंडियोर दिखाने ही पड़ता है जब हम भक्ती के रास्ते पर चलना जिसे अभी हमने समझा कि भौतिक जगत में हर कोई भी कारे करने के लिए आपको ज़्यादा प्रियास नहीं कहना पड़ता माय देवी स्थुत है आपको हर कारे में लगा देगी लेकिं अध्यात्मिक जगत में भी आपके हाथ में कुछ भी नहीं है अगर आप देखा गया जगर तो इ पहले तो माय देवी जब बहुत ही जगत के मैक्सिम कारे करते हैं तो माय देवी का अध्यात्मिक जगत के आप आध्यात्मिक गुरूपे कारे करते हैं जब करना कथा करना श्रवन करना यह गुरू करपार से संभाव होता है तो जीव के हाथ में क्या बचा जीव के हाथ मे मैं भी आपकी तरह अलग रहे के आनन भोगना चाहता हूँ अब बहुत एक जगत में आके जब ठोकरे खाता है तो जीव को ये बात समय आयाती है कि अब मैं इस बहुत एक जगता नहीं हूँ अब मुझे भागवान की शनुवापिश आना ये विचार ही आना ये ही विचार ह भक्ति करवाती ही नहीं है क्यों नहीं करवाते हैं आप आप किसी से अगर भोतिक जगत में आप देखो आप किसी से रिस्पेक्ट मांग नहीं सकते हैं रिस्पेक्ट जोती दी जाती है आप ये आपके हात में कि आप किसको रिस्पेक्ट देना चाहते हैं आपका अगर उस आधान परदा होता है, वो प्रेम के तत्व पर है, प्रेम के मादन पर है, तो प्रेम में क्या होता है, बाध्धिता नहीं होती, प्रेम में आपको, क्लियर हो कि आपको प्रेम करना है या नहीं करना है, तो यही जो हमारी जीव की एक ही योग गेता है, जीव एक ही काये कर सकत अगर वो इच्छा प्रकट कर पाया भागवान उस इच्छा को तुरंट जान जाते हैं कि भागवान कौन है हमारे रिदे में चेत्य गुरु गुरुप तो जैसे ही जीव सोचता है कि ए कृष्ण अब मैं आपकी भजन करना चाता हूँ मैं समझ जो इस बहुतिक जिनसार में किवल दुख ही दुख है अम मैं आपका भजन करना चाता हूँ भागवान तुरंट इतने प्रसन होते हैं तो तुरंट हमारे चेत्य गुरुप पर प्रकट होके हमको क्या करते हैं हमको आध्यात्मिक पत्र आने के लिए एक तुरंट त्यार होता है फिर आपके जीवन में भक्तों का आना संभव होता है फिर आपके जीवन में गुरु क वी देकर लेकर जाने के लिए। तो यहां भी प्लियर वही लिखा है। वो जो गुरु को भागवान के वेक्ष परतिनी दे के रूप में देखे। वो समझे कि जो गुरु है वो अच्छे में क्रिश्न के परतिनी दे। लेकिन कैसे वो मानव शरीर में आए। ताकि हमके साथ, हमारे साथ वो connection एस्टबलिश करता है। वो एक तरसे बीच में फेविकॉल का काम करता है। और भगवान को है। भगवान दिवेशेजिमा। तो दिव्यता और इस मानवता का जो सरयोग होता है। ये गुरु के मानव सकता है। इसलिए गुरु हमेशा बंदनी होते है। गुरु हर प्रस्विति में आपके बंदनी है। अजर किसी भक्त को की प्रशन है इस बारे में तो हम दो तिन प्रशन ले सकते हैं। ये सिरु बंदना माताजी। हरे किष्णा प्रवजी बंदनी होता है। हरे किष्णा माताजी। मेरा ये कुश्चन आज की क्लास पे रिलेटेद है। और पर्पम वाली जो गुरु महाराजी क्लास इसी आत्मक्यतरना प्राद है। लेकिन उसके कर्म ही ऐसे हो कि ऐसे जाना हो। कि यह जो डिसियन होता है, यह जीव का खुद का होता है, भगवान इसमें इंटर्फेर नहीं करता है, जैसे गुरू को धार्ण करना, यह जीवात्मा का डिसियन होता है, आप अपना जीवन कैसे वेक्ष करना जाते हैं, इच्छा, हम इच्छा कर सकते हैं, कुछ इच्छाएं कैसी होती है, हमारी इसी जन्में पूर होती है, कुछ इच्छाएं हमारी अगले जन्में पूर होती है, भगवान ने जो मनुष्य शरीव दिया है, इसमें डिसियन देने का अधिकार कहीं पर हमारे भवान कहते हैं, करम करना तुमारे आपने है लेकि फल देना मेरे आपने है तो अगर कोई बेखती सुसाइड करता है मतंगी तक्ष्य में यह जीव की स्वेत इच्छ है इसे भगवान का कोई कंट्रोल जो तो बहुत रेर होता है बहुत रेरेस्ट रेरेस्ट कभी होगा कि भगवान किसी को कि यह स्पीशीज कैसी है यह आपको इस बहुत जिकत से निकाल सकते तो भवान ने आपको यह पर टोटल फीड़न जिया गुरु धान करने का अपना जीवन यापन करने का दिखें शास्तर में एक जिगे आता है जिसे अभी हमने कहा कि गुरु शिष्य को गुरु की हर बा तो कई बार हमको शास्तरों के एंगल सुझेने की हर चीज़ तो यहाँ पर नॉमली क्या होता है आपको हर बात गुरु की मामनी है पर शास्तर कहता है नहीं इस जगह आप अपने जीवन को भवान के प्रस्ते कर समर्पिक कर देते हो तो यहाँ पर आप गुरु अग्या का कर सकते हो तो हर जिगे डिवुटर पर यह जो सुसाइड वाली बात है यह टोटल डिसीन जिवात्मा को हता है भगवान इसमें कोई इंटर्फेर नहीं कर भगवान केते हैं मैं आपको माना विश्यर दे दिया है इसको प्रवपध्य आपको एकलाइज कर रहा है आप जितन वह किसी को मार सकता है किसी से बदला ले सकता है सुसाइड नहीं कर सकता है अधिवादी अधिवादी हरी कि लाली प्रूव आपको अन्म्यूट किया है किसी पूजी अभी तबित के सी पूजी आपकी तबित और बैठर हो जागी जैसे घर भी बड़ेगी पूजी यह हाई इटिजूट का असर है जो भी यह हुआ है जो पर अप लगी पहले जाही उसके अब साल थोड़ा दिक्कत होती अगर आप लोगों क्या स्विवाद रहेगी तो पूजी आप दो गर बना लिए पूजी एक आप करम निसर में घर हो गए आप अप हमेशा गर्मी रेती है जब ठंड हो तो आप अपना प्रस्तान कर सकते हैं तो जी इतना सुज़ है नहीं नहीं दिफ वी एक कल भी मैंने यह के रात को क्लास नो बजे आट से अब कर रहे थे क्या हो कुछ ने कल बताया था कि अभी जो हमने इवनिंग का प्लैनिंग किया था कही ने कहीं भक्तों के टाइमिंग मैच नहीं हो रहे है सबके शाम को एंगेंग काफी होते हैं इसलिए सबस्वे गाएगा महराज के परवचन के बाद और सुबह साथ बेता किते हैंगा कुलदी पुरुजी आपको on mute किया है कुल्दीपु आपकी आवाज नहीं आ रही है अरे किस्णा कुल्दीपु आपकी आवाज नहीं आ रही है आप म्यूट करके फिर सेन्म्यूट कीजिए अरे किस्णा नहीं प्रुजी आपकी आवाज नहीं आ रही है आपकी आपकी आवाज नहीं आ रही है अरे किस्णा मैं कल आपको रिप्लाइं करता हूं हमारा सेशन डेली रहेगा महराज जी के परवचन के बाद और साध्वित कर रहेगा स्टार्टिंग के दो दिन में हम पहले मंगलाचार करेंगे हम फिर एक माला जब करेंगे फिर महराज जी के लेक्षेस में क्या सीका हम उसका शेरिंग करेंगे उसके बाद जो सेशन रहेगा वो दो तीम भाग में रहेगा दो दिन हम गुरु शिश्य बुक रिडिंग करेंगे दो दिन हम व्यश्ण सताचार बुक रिडिंग करेंगे और दो दिन हम मंगलारती है और अलग लग व्यश्य बज़ने उनका मेनिंग समझने का प्यास करेंगे तो जो गुरु शिश्य बुक रिडिंग रहेगा उसको म आपको सेवा करेंगे तो यह नॉर्मली शेडूल होएगा और साथ देप्रम सेशन वाइंडब भी करें ठीक है आप सब भक्तों का बहुत बहुत धन्यवाद अरे क्रिश्चन